तो बाकी एंटिटीज का पर्पस मैंने आपको समझाया कि कौन सी क्यों बनाई जाती है, ऐसे ही HUF के पीछे भी कोई पर्पस होगा। ट्रस्ट भी इनफैक्ट मैंने आपको कल समझाया था ट्रस्ट क्यों बनाया जाता है, that was one of the ways जिसकी वजह से ट्रस्ट बनाए जाते हैं और जैसे ट्रस्ट यूज होते हैं। बात करते हैं HUF क्या फॉर्म ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है भाई साहब जो बनाई जाती है, क्यों बनाई जाती है और कैसे ऑपरेट करती है, और ये इंपॉर्टेंट क्यों है आपके लिए समझना, दो रीजंस की वजह से। पहला, जितनी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा वो आईसीएआई ने भी बता रखी है, मैं आपको दिखाऊंगा कैसे आईसीएआई ने भी आपके सिलेबस का पार्ट बना रखी है। दूसरा, आपको ये समझ नहीं आएगा अगर HUF होता क्या है तो मैं आपको पूरे एक्ट में सारी क्लासेस में बोलता रहूंगा HUF पे ये होगा, उसकी इनकम ऐसे टैक्स होगी, ये रेट्स लगेंगे वगैरह वगैरह, और आपको यही नहीं पता होगा कि HUF प्रैक्टिकल लाइफ में एग्जिस्ट कैसे करती है। So you will not be able to apply this concept practically in your life, which I don't want. आपको बस मतलब किसी ऐसे इंसान की तरह रट के पेपर्स पास नहीं करने जो चीज़ें सीखना नहीं चाह रहा, हमें अच्छा चार्टर्ड अकाउंटेंट बनना है। तो समझिए HUF के आगे मैंने बॉक्स में क्या लिख रखा है, it is not defined in the Income Tax Act, यानी कि एक्ट तो आपको नहीं बताता है HUF एक्ट के लिए क्या होगा, तो फिर क्या करें हम, दूसरा कोई लॉ देखते हैं, दूसरा कोई एक्ट देखते हैं, शायद वो डिफाइन करता हो। तो it is defined by Hindu law. अगर आप हिंदू लॉ देखेंगे उसमें Hindu Undivided Family डिफाइन कर रखी है और काफ़ी एक्सटेंसिव डिटेल में डिफाइन कर रखी है, बनती कैसे है, कौन कौन मेंबर्स होते हैं, कैसे चलाई जाती है, इस केस में क्या होगा, उस केस में क्या होगा, एसेट्स कैसे आएंगी इसके पास, डिवाइड कैसे होंगी मेंबर्स में, वगैरह वगैरह सब बताता है वो लॉ। क्या सब पढ़ने की आपको ज़रूरत है? बिल्कुल नहीं। Income Tax Act के लिए आपको बस बेसिक स्ट्रक्चर पता होना चाहिए कि HUF होता क्या है, चलता कैसे है, that is going to be more than sufficient. तो वही सारी चीज़ें मैं आपको अभी बताऊंगा। ऊपर छोटा सब सुपरस्क्रिप्ट में क्या लिखा है, more discussion done in notes given below. नीचे क्या लिखा है, अच्छा ये नोट्स गिवन बिलो कहाँ है, ये रहे notes, some concepts of HUF। आप लिखना चाहें तो यहाँ पे रेफरेंस दे सकते हैं, point B in the notes. नीचे क्या लिखा है, इवन जैन Undivided Family और Sikh undivided family is assessed as HUF only in the Income Tax Act. इस वर्ड को अंडरलाइन कर लीजिए, एज मतलब अगर कोई इंसान कहता है कि भाई हम Hindu Undivided Family नहीं है लेकिन हमारे रिलीजन में भी सिमिलर कंसेप्ट है जो कि बोला जाता है जैन Undivided Family, ऐसे ही सिख्स बोलते हैं कि भाई हमारे रिलीजन में भी सेम सा कंसेप्ट है which is called Sikh undivided family, हमारे लिए तो तुमने नहीं बोला कि क्या ट्रीटमेंट करोगे। उन्होंने कहा Income Tax Act में हमने जहां भी HUF word use कर दिया कि ये सेक्शन HUF पे ऐसे लगेगा, आप मान के चलना कि हम जैन Undivided Family की भी बात कर रहे हैं और सिख Undivided Family की भी बात कर रहे हैं, आप पे सेम चीज़ लगने वाली है। क्यों? आप भी सिमिलर फॉर्म ऑफ ऑर्गेनाइजेशन हैं और सेम तरीके से चलती हैं। तो even they are assessed as HUF in the Income Tax Act. Notes पढ़ने शुरू करते हैं। Some concepts of HUF, portion of Hindu law which is relevant for the Income Tax Act, यानी कि हिंदू लॉ पूरा नीचे प्रोड्यूस नहीं कर रखा, सिर्फ सम कंसेप्ट्स। देखिए सम को मैंने कैपिटलाइज कर रखा है कि सिर्फ कुछ कंसेप्ट्स जो आपके लिए रेलेवेंट हैं Income Tax Act के पर्पस के लिए, वो आपको यहाँ पे पढ़ाए जा रहे हैं। Now before I teach you with this theory, I think I should give you an example. मैं आपको एक एग्जाम्पल का चार्ट बनवाता हूँ, that example would clear everything and उसके बाद I guess will be proceeding to the theory. वो आपको मैं पढ़ा दूंगा। अगर मैं आपको अभी थ्योरी पढ़ाऊंगा कुछ नहीं समझ आने वाला।
देखिए, आप इस एग्जाम्पल को बनाना चाहते हैं तो आप बना सकते हैं, इनफैक्ट बना लीजिए। पहले एक बार मिस्टर लिख लेते हैं, मिस्टर ए थे। अब मिस्टर ए की एक दिन क्या हुआ, शादी हो गई। मिस्टर ए की मिस्टर बी से, मिसेस बी से शादी हो गई और जैसे ही शादी हुई उसके बाद उन्होंने ओवर द लाइफ मेहनत करके इनकम कमा के अपने नाम पे एसेट्स इकट्ठी करी। और ये एसेट्स लेटेस्ट से हम यहाँ पे लिख लेते हैं, एक क्या था, एक फ्लैट लिख लेते हैं। फ्लैट के साथ साथ और भी कुछ अदर एसेट्स थी, सारी क्या थी, मिस्टर ए के नाम पे थी, और कुछ एसेट्स ऐसे ही मिसेस बी के नाम पे थी। इन दोनों ने मेहनत करके अपनी लाइफ के अंदर क्या करा, कुछ एसेट्स को इकट्ठा करा और अपने नाम पे एसेट्स को खरीदते गए। आगे जाके क्या हुआ, थोड़े टाइम में ही इनके बच्चे हुए, और बच्चे हम आगे चेन में क्या बढ़ाते हैं, तीन बच्चे हुए। एक हुआ सन, दूसरा भी सन और तीसरी डॉटर। दो सन्स लेने का एक रीज़न है, आगे मैं आपको एक एग्जाम्पल के थ्रू समझाऊंगा कि मैंने दो सन्स क्यों लिए, वो एग्जाम्पल की एक्सप्लेनेशन में थोड़ा आपको हेल्प करने वाला है। तो इनके दो सन हुए और एक डॉटर हुई। अब एक दिन एक ट्रैजिक एक्सीडेंट हुआ, मिस्टर ए और मिसेस बी इनकी डेथ हो गई किसी एक्सीडेंट की वजह से, कार एक्सीडेंट की वजह से। अब ये जो एसेट्स थी इनके नाम पे, मान लेते हैं इन्होंने कोई विल नहीं बनाई थी इस एसेट को कैसे डिस्ट्रीब्यूट करना है, तो लॉजिकली कहाँ पे जाएगी, किन के नाम पे जाएगी एसेट्स, तीनों बच्चों को मिलेगी, यानी कि तीनों बच्चों का इक्वल शेयर होगा इस सारी एसेट में। अब इन बच्चों ने क्या कहा कि या तो क्या तरीका था इन एसेट्स को अपने खुद के नाम पे ट्रांसफ़र कर लो, वो ट्रांसफ़र करना मुश्किल हो रहा था क्योंकि जो फ्लैट था इट वाज इनडिविजिबल, तीन लोगों में हिस्से कैसे करते मुश्किल होता, और उसके साथ साथ ये लोग चाहते भी नहीं थे कि इस फ्लैट को बेच के पैसे के हिस्से कर लो अपने आप में, क्योंकि वो एक ऑप्शन हो सकती थी। इन्होंने कहा नहीं, हमें वो ऑप्शन नहीं चाहिए, ये फ्लैट बहुत पॉश लोकेशन पे है, इस फ्लैट को इतनी शानदार कमर्शियल प्रॉपर्टी है ये कि यहाँ पे अगर मैं रेंटल इनकम अकेले कमाने लग जाऊँ तो that will be very good, और हम उसको कमाना चाहते हैं। और रेंटल इनकम के साथ साथ आप छोड़िए, उन्होंने कहा मिस्टर ए और मिसेस बी इनका बिजनेस चलता था इस पर्टिकुलर फ्लैट में, अगर हमने इस जगह को बेच दिया तो बिजनेस से जितनी इनकम आ रही थी वो सारी एक बार में बंद हो जाएगी। क्यों? इन, इन भाई साहब ने चांदनी चौक में एक गारमेंट्स की दुकान बना रखी है जो कि नाम से चलती है। आपने जैसे ही दुकान बेची, बस अपने आप में बंटवारा करने के लिए दिक्कत क्या हो जाएगी, लोकेशन दुकान की बदली, और जैसे ही दुकान की लोकेशन बदली इतने टाइम में जो गुडविल लोकेट करी थी, रनिंग इनकम इतनी शानदार आपकी आ गई थी, साल में आप करोड़ करोड़ रुपए कमा रहे थे, सब बंद हो जाएगा। तो इन्होंने क्या कहा, भाई साहब ये फ्लैट हम तीन में डिवाइड नहीं हो सकता। इस सन ने बोला ऐसा करते हैं, ये फ्लैट जो है ये मैं रख लेता हूँ अपने नाम पे, तुम बाकी सारी एसेट्स ले लो। तो बाकी जो भाई बहन थे उन्होंने कहा नहीं ये भी सही नहीं लगता, क्यों, ये फ्लैट की बहुत ज़्यादा वैल्यू है, अकेले तू क्यों अपने नाम पे लेगा, कल को तेरा दिमाग बिगड़ गया और तूने बोल दिया कि नहीं हम दोनों को कुछ भी हिस्सा नहीं दिया जाएगा तो फिर हम क्या करेंगे। <clears throat> तो उन्होंने कहा बात तो वैलिड है यार। अब दिक्कत क्या हो रही है, ये फ्लैट जो चांदनी चौक की दुकान है ये हम तीन में डिवाइड हो नहीं सकती, क्योंकि प्रैक्टिकली उसको ऐसे तीन हिस्सों में बांटा नहीं जा सकता एक दुकान को, और हम इसको बेचना चाहते नहीं, और हम में से किसी एक के नाम पे ट्रांसफ़र हो जाए ऐसा बाकी लोग नहीं मानने वाले, क्योंकि फैमिली में ऐसे लीगल डिस्प्यूट्स हो जाते हैं कभी कभी। तो इन्होंने क्या कहा, ऐसा करते हैं इस पर्टिकुलर दुकान को, इसको फ्लैट नहीं लिखते, इसको शॉप लिख देते हैं। इस शॉप को, हाँ, <laughs> इस शॉप को उन्होंने कहा HUF के नाम पे ट्रांसफर करते हैं। अब इन्होंने कहा कि भाई साहब ये HUF किस बला का नाम है। <clears throat> तो इनका जो लीगल एडवाइजर था, इनका जो चार्टर्ड अकाउंटेंट था, चार्टर्ड अकाउंटेंट ने कहा कि भाई साहब HUF एक फॉर्म ऑफ ऑर्गेनाइजेशन होती है जो कि बस पेपर पे एग्जिस्ट करेगी। हम पेपर पे एक ऑर्गेनाइजेशन बना लेते हैं HUF, उसका अपना बैंक अकाउंट खोलेंगे, उसके अपने पैसे होंगे और उसके नाम पे अपनी खुद की एसेट्स होंगी। तो आपको क्या करना है, ये जो आपके पेरेंट्स की एसेट्स थी सारी, वो सारी की सारी एसेट्स आप उस HUF के नाम पे ट्रांसफर कर दो, यानी कि आपके इंडिविजुअल किसी के नाम पे नहीं आने वाली एसेट। तो इन लोगों ने कहा कि इससे हमें क्या फ़ायदा। चार्टर्ड अकाउंटेंट ने बताया कि भाई साहब ये जो शॉप है आप चलाना चाहते हैं, चलते रहेगी, HUF के नाम पे चलेगी, पैसा आता रहेगा। और HUF किसका है? HUF आप ही तीन लोगों का तो है, वो अभी भी एसेट्स आप ही तीन के नाम पे है, बस वो HUF के नाम पे चल रही है। ये बहस नहीं आने वाली कि किसके नाम पे ट्रांसफ़र करें, क्योंकि तीनों के नाम पे ट्रांसफ़र आप वैसे शायद कर नहीं पाएंगे, सारी एसेट्स को बंटवारा हो नहीं सकता और एक इंसान को आप लेने नहीं देंगे। तो उन्होंने कहा HUF के नाम पे ट्रांसफ़र करो और चलाने लग जाओ सारी एसेट्स को एक बिजनेस के नाम से। तो इन्होंने उस चीज़ को एग्री करा और इन्होंने HUF form कर ली after mister A and mister Mrs B died. अब सीन क्या है, एक HUF बना ली गई है। अब HUF बन गई, ये क्या आपको कहीं पर जाकर रजिस्टर करवानी पड़ती है? जैसे कंपनीज, आपको पता होगा कंपनीज एक्ट के द्वारा बोला जाता है कि रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज के पास जाओ, ये ये प्रोसीजर करो, कंपनी इंकॉर्पोरेट करो, रजिस्टर करवाओ वगैरह वगैरह, there is a whole process. क्या HUF बनाने के लिए आपको कहीं पर रजिस्ट्रेशन करानी पड़ती है? कोई इंसान होता है जहाँ पे जाके बोलना होता है HUF रजिस्टर करानी है, बनानी है? नहीं। HUF automatically gets created once you become married, once you have a family. तो जैसे ही इन लोगों की फैमिली थी, वो फैमिली आगे बढ़ने लग गई, HUF अपने आप क्रिएट हो गई है। अब इसके पास एसेट्स कैसे आई? जैसे ही ये लोग मरे तो ये HUF बन गई। अब HUF आगे बढ़ रही है। HUF के ये तीन मेंबर्स हैं, तीन मेंबर्स के नाम पे अभी एसेट्स हैं। कैसे? HUF का क्योंकि ये पार्ट है। और आपको क्या दिख रहा है, ये जो सारी की सारी एसेट्स थी ये HUF के नाम पे आ गई है, इसको भी लिख लेते हैं।
Transferred in name of HUF. तो ये सारी एसेट्स HUF के नाम पे ट्रांसफर कर ली गई। अब देखिए ये चेन आगे कैसे बढ़ेगी। <clears throat> आगे जाके क्या हुआ, इन लोगों की, इन बच्चों की शादी होनी शुरू हुई, क्योंकि ये भी एक प्रोसेस है। तो इस शादी में ये जो सन था, इसने शादी कर ली किससे, अपनी, मतलब जो इससे भी शादी करी वो आके इनकी वाइफ बनी, इसने शादी करी वो आके इनकी वाइफ बनी, इसने जो शादी करी वो आके इनका हस्बैंड बना। तो एस का मतलब सन, डब्ल्यू का मतलब वाइफ, एच का मतलब हस्बैंड, डी का मतलब डॉटर। अब इनकी शादियां हो गई। आगे जाके इनके बच्चे होने शुरू हुए। मान लो एक सन हुआ, एक डॉटर हुई, एक सन एक डॉटर, एक सन एक डॉटर। इस चेन को और आगे बढ़ाते हैं। सन की भी शादी हुई, वाइफ आई, डॉटर की शादी हुई, हस्बैंड आया, इनके और बच्चे हुए, इनके और बच्चे हुए और इसके और बच्चे हुए। इस पूरे चार्ट से आपको क्रिस्टल क्लैरिटी मिल जाएगी कि भाई HUF form of organisation exist क्या करती है और क्यों करती है। देखिए <clears throat> इसके बाद मैं, आप मुझे याद दिलाइएगा या फिर आप कैसे याद दिलाएंगे, आप तो वर्चुअली बैठे हैं, मैं लिख ही लेता हूँ कि मुझे आपको को ओनरशिप भी समझाना है, को ओनरशिप भी समझाना है, या उस चीज़ को मैं आपको तीन क्लासेस के बाद समझाऊंगा, उस टाइम पे आपको ज़्यादा क्लैरिटी मिलेगी। चलिए एग्जाम्पल को आगे बढ़ाते हैं। अब मैं आपको बताने वाला हूँ कि जैसे जैसे ये HUF आगे बढ़ता जाता है, ये आप देख रहे हैं HUF की चेन चल रही है, तो इस HUF के अंदर आपको ज़्यादा मेंबर्स ऐड होते दिख रहे हैं, यानी कि इस Hindu Undivided Family में आगे चेन आगे बढ़ रही है। लोग शादी कर रहे हैं जिनके नाम पे एसेट्स होने वाली थी, जो इस HUF के मेंबर थे वो लोग शादियाँ कर रहे हैं, उनके आगे बच्चे होते जा रहे हैं। तो जैसे जैसे ये फैमिली आगे बढ़ते जा रही है <clears throat> तो इस फैमिली के अंदर जितने जितने लोग आ रहे हैं, इन लोगों का क्या राइट होगा विद रिस्पेक्ट टू जो भी एसेट्स इस HUF के नाम पे खड़ी है। क्या इनका कुछ हक होगा इन न्यू लोगों का, या इन न्यू लोगों का कोई हक नहीं है जिनके नाम पे इनिशियली HUF बना था। जो लोग इनिशियली इस HUF के एसेट को ओन कर रहे थे हमेशा वो ही ओन करके रहेंगे, नहीं, ये हक आगे बढ़ता जाता है <clears throat> यानी कि इन एसेट्स में जो शेयर होगा ये आगे बढ़ता जाएगा। चार्ट को और आगे बनाइए, और इनफैक्ट अब मैं आपको पढ़ा देता हूँ, उसके बाद आगे बनाना शुरू करते हैं, क्योंकि अब पढ़ना this would be the right time. <clears throat> देखिए, Hindu undivided family is a tax entity which is not created. ये जो एंटिटी होती है Hindu Undivided Family, ये टैक्स एंटिटी है, यानी कि टैक्सेशन पर्पसेस के लिए एक एंटिटी है, सेपरेट एंटिटी है, और इसको अलग से क्रिएट नहीं करा जाता, ये ऑटोमेटिकली क्रिएट अपने आप हो जाती है। कैसे? It gets created by itself after a person gets married. जैसे ही शादी हो गई, HUF एग्जिस्टेंस में आ गई। ऑफकोर्स उसके पास अभी कोई एसेट्स नहीं है, मरने के बाद हो सकता है आ जाए।
It is not required to be registered under any act, कोई एक्ट नहीं बोलता रजिस्टर होने की जरूरत है, लेकिन it is recommended to form a deed to govern the HUF। यानी कि वैसे कहीं रजिस्टर करवाने की जरूरत नहीं है, लेकिन भाई साहब इस HUF को ना रजिस्टर कहीं ना कहीं बेशक मत करवाओ, एक डीड जरूर बना लेना HUF की, जिसमें आप लिखोगे कि इस HUF के कौन कौन मेंबर्स हैं, उन मेंबर्स के नाम लिखो। उसके साथ साथ आप क्या क्या चीज़ें लिखते हैं, इस HUF का नाम लिखते हैं कि इस HUF का हम नाम क्या रखने वाले हैं, और डिफरेंट टाइप के जो मेंबर्स हैं उन सबके आप नाम लिखते हैं कि इस HUF के मेंबर्स के नाम क्या क्या हैं। ये क्यों करा जाता है? ताकि कल को जाके अगर आपने कोई भी डॉक्यूमेंट नहीं माना, कोई भी डॉक्यूमेंट नहीं बनाया, तो लीगल डिस्प्यूट्स होने वाले हैं, उनसे बचने के लिए ये डॉक्यूमेंट बना लिया जाता है, which is called a deed. HUF comprises of following parties, यानी कि ये जो सारी मैंने पार्टीज बनाई है इस चार्ट को अभी हम कंप्लीट करेंगे और देखेंगे कि इनमें से HUF का कौन-कौन लोग पार्ट बनेंगे। अब इसको समझना शुरू करिए, this is a very important and a very good concept. इसको इनफैक्ट मैं यहाँ से पढ़ाने से पहले एग्जाम्पल के थ्रू बताता हूँ। आप चार्ट बनाते जाइए, आप देखेंगे कितनी शानदार अंडरस्टैंडिंग बनेगी। चार्ट बनाने के लिए आपको तीन कलर के पेन्स चाहिए होंगे, तीनों कलर के पेन्स अरेंज करिए एंड then move on करिए। देखिए हम कलर कोडिंग कैसे करेंगे। ये कलर कोडिंग मैं कैसे करने वाला हूँ पहले मैं वो लिख देता हूँ, और आप जो भी पेन्स यूज कर रहे हैं उसमें आप कलर कोडिंग सेट कर लीजिए। This colour would represent coparceners. Coparceners क्या होते हैं? एक टाइप ऑफ पार्टी जो HUF का पार्ट होती है, एंड अदर देन कोपार्सनर्स, यानी कि वो पार्टी टू एन HUF, यानी कि HUF का वो पार्ट जो पार्ट तो जरूर है HUF का, लेकिन वो कोपार्सनर्स नहीं है। इनके डिफरेंट राइट्स होंगे HUF के अंदर। तो देखते हैं इस पर्टिकुलर केस में कौन-कौन कोपार्सनर्स बनेंगे और कौन-कौन अदर देन कोपार्सनर्स बनेंगे। देखिए कोपार्सनर्स, अगर आप हिंदू लॉ पढ़ते हैं तो हिंदू लॉ बोलता है कोपार्सनर वो लोग होते हैं जो फैमिली में पैदा होते हैं, यानी कि जिनका ब्लड रिलेशन होता है, खून का रिश्ता होता है फैमिली से। जैसे कि इस फैमिली में कौन-कौन पैदा हो रहा है, मिस्टर ए और मिसेस बी, ये फर्स्ट लेग थे इस HUF के। फिर इन्होंने किसको इस फैमिली में पैदा करा? अपने सन को, सन को और डॉटर को। ये जो लोग आए हैं, वाइफ, वाइफ, हस्बैंड, क्या ये इस फैमिली के अंदर पैदा हुए हैं? पैदा तो नहीं हुए, शादी करके आए हैं। तो क्या इनका कोई ब्लड रिलेशन है इस फैमिली से? बिल्कुल नहीं। इसीलिए इन लोगों को हम कोपार्सनर्स नहीं बोलेंगे, लेकिन सिर्फ इन लोगों को बोलेंगे कोपार्सनर्स, क्योंकि ये इस फैमिली में पैदा हुए हैं, बाय बर्थ इस फैमिली में आए हैं। तो सबसे पहले तो इनको मार्क कर लेते हैं कि इनमें कौन से कोपार्सनर्स हैं और इन्हीं में कौन से अदर देन कोपार्सनर्स हैं। तो मैंने क्या बताया, जो लोग पैदा हुए थे इस फैमिली में तीनों को मैं मार्क कर लूंगा, दे आर कोपार्सनर्स। और जो लोग पैदा नहीं हुए थे इस फैमिली में, शादी वादी करके आए हैं, भाई साहब आप नहीं हैं coparceners. Once I have done this marking, मैं आपको एक और चीज़ पढ़ाना चाहूँगा, फिर धीरे धीरे आगे बढ़ते हैं। मैंने इसमें क्या करा, मैंने सन्स को भी कोपार्सनर्स की तरह मार्क करा है, डॉटर को भी कोपार्सनर की तरह मार्क करा है। यानी कि चाहे बेटा हो चाहे बेटी हो, अगर आप फैमिली में पैदा हो रहे हैं तो आप कोपार्सनर बन जाएंगे। ये चीज़ मैं स्पेसिफिकली क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि 2005 से पहले डॉटर्स को कोपार्सनर नहीं माना जाता था, उनको अदर देन कोपार्सनर माना जाता था।
पढ़िए यहाँ तक चीज। These are members, coparceners, these are members who are entitled to share in ancestral property by birth. यानी कि जस्ट बिकॉज वो फैमिली के अंदर पैदा हो गए तो इस फैमिली की जो एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी होगी, यानी HUF को जो ये एंसेस्टर्स की, इनके एंसेस्टर्स की प्रॉपर्टी मिली है, ये जो प्रॉपर्टी है इसमें हिस्सा होगा किसका, इन कोपार्सनर्स का। आगे क्या लिखा है, पोस्ट 2005 यानी कि 2005 के बाद से इवन डॉटर्स चाहे मैरिड हो चाहे अनमैरिड हो, <clears throat> they are coparceners in their father's HUF। अपने जो फादर का HUF है, यानी कि जहां पे आप ब्लड रिलेशन रखते हैं, आप उसमें क्या बन जाएंगे, कोपार्सनर। और कोपार्सनर्स के पास क्या हक होते हैं जिसकी वजह से लोग कोपार्सनर बनना चाह रहे हैं, इसको इतनी बड़ी चीज दिखाई जा रही है। Coparceners can demand partition of HUF। मतलब कल को अगर ये लोग चाहते हैं कि भाई हमें नहीं चाहिए ये HUF, इसकी जितनी भी एसेट्स हैं ये साथ में HUF के नाम पे चले, दुकान को बेचो, जितना पैसा आता है हम सब में स्प्लिट करो, हमें अब पार्टीशन चाहिए, स्प्लिट करो सारी एसेट्स को, तो ये लोग जो कोपार्सनर्स हैं ये डिमांड कर सकते हैं। जो लोग कोपार्सनर्स नहीं हैं, आप बेशक HUF का पार्ट हैं, आपको क्या हक मिलेंगे क्या नहीं मिलेंगे वो बता देंगे, लेकिन आप पार्टीशन डिमांड नहीं कर सकते। और एक और चीज़ आप डिमांड नहीं कर सकते, क्या, शेयर इन एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी। ये जो कोपार्सनर्स हैं इनको शेयर मिलता है एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी में, मतलब कल को जब ये एसेट्स बटेंगी, जब ये बिकेंगी, तो इन लोगों का शेयर होगा, कितना शेयर, इक्वल शेयर होगा। जितने भी मेंबर्स होंगे कोपार्सनर्स उन सबको इक्वल शेयर मिलेगा इन सारी एसेट्स में। लेकिन जो अदर देन कोपार्सनर्स हैं ये अपना हिस्सा नहीं मांग सकते, इनको एक रुपये नहीं मिलने वाले इस एसेट डिस्ट्रीब्यूशन के टाइम पे। आपका कोई हिस्सा नहीं है, आपका ब्लड रिलेशन नहीं है फैमिली से। चलिए कोपार्सनर की मैंने आपको थोड़ी चीज़ बता दी, आगे जाके ये भी बताऊंगा अदर देन कोपार्सनर्स के क्या राइट्स होते हैं। पहले इस चेन को और आगे बढ़ाते हैं। तो मैंने आपको क्या बताया, जो डायरेक्टली इस फैमिली में पैदा हुए थे वो लोग बनते हैं कोपार्सनर। तो इस चेन को मैं और आगे बढ़ाता हूँ। ये सन के, सन ने क्या करा, एक शादी करी, वाइफ आई, दोनों ने और बच्चे पैदा करे, सन डॉटर और आ गए, और इन सन डॉटर ने और शादी करी। तो इस चेन को अगर मैं और आगे बढ़ाऊँ तो इन लोगों में, इन लोगों में कौन कौन कोपार्सनर्स होंगे। देखिए ये जो सन और वाइफ थे इनके बच्चे कौन हैं डायरेक्टली ये, तो इन्होंने बाय बर्थ इस फैमिली के अंदर क्या एक्वायर कर लिया, कोपार्सनरी राइट्स। लेकिन ये जो वाइफ और हस्बैंड थे इन बच्चों के, ये कोपार्सनर नहीं बनेंगे। चेन को और आगे बढ़ाते हैं। इस सन और वाइफ ने मतलब शादी होने के बाद और बच्चे करे, तो और बच्चे होने के बाद क्या हुआ, चेन और आगे बढ़ी और ये जो दोनों बच्चे आए थे ये दोनों बच्चे भी क्या बन गए, कोपार्सनर्स। अब ये शादी करेंगे जिनसे, वो क्या बन जाएंगे, नॉन कोपार्सनर्स। ये chain so on and so forth आगे चलते रहेगी। यानी कि आप क्या देख रहे हैं, जैसे जैसे शादी होने के बाद बच्चे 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 होते जा रहे हैं, ये HUF तो बड़ा ही होता जा रहा है, और जितना ये बड़ा होता जाएगा हर कोपार्सनर का शेयर डाइल्यूट हो जाएगा। कैसे? अगर आप इसी स्टेज पे HUF की प्रॉपर्टी का पार्टीशन करके स्प्लिट कर लेते, सिर्फ तीन लोगों में इक्वल हिस्सा हिस्सा बढ़ता, हर एक के पास 33.33% आता किस चीज़ का, HUF में जितनी प्रॉपर्टी थी उसका शेयर। क्योंकि अब ये फैमिली आगे बढ़ चुकी है, जितने कोपार्सनर्स मिल रहे हैं ना सबको बाय बर्थ राइट मिल गया है शेयर का।
तो जितने कोपार्सनर्स हैं सब में इक्वल स्प्लिटिंग होगी फैमिली की प्रॉपर्टी की। और अब शेयर क्योंकि इक्वल स्प्लिटिंग हो रही है, हो सकता है मुश्किल से पाँच परसेंट बचे हर इंसान का। तो जैसे जैसे HUF आगे बढ़ते जाती है, बर्थ होते जाते हैं, HUF के मेंबर्स बढ़ते जाते हैं। This is again one thing you should notice. यहाँ पे भी अगेन मैं इस चीज़ को ड्रॉ करने लग जाता हूँ। सन डॉटर, ये दोनों क्या बन गए, कोपार्सनर्स। क्यों? ये इस ही फैमिली में डायरेक्टली बर्थ लेके पैदा हुए हैं, लेकिन इनके जो स्पाउस हैं वो नहीं बनेंगे कोपार्सनर, मार्क कर लिया। अब यहां पे नोटिस करने वाली चीज, this is where the complication start arising. यहां पे क्या हो रहा था अभी तक, ये जो थे सन और डॉटर, ये क्यों बन गए थे कोपार्सनर? क्योंकि ये ऐसे इंसान के बच्चे थे जो इंसान कोपार्सनर था। इसीलिए क्योंकि आप पैदा हुए हैं और ऐसे इंसान की वजह से पैदा हुए हैं जो कोपार्सनर हैं, आप भी कोपार्सनर बन जाते थे। अब यहाँ पे अगर आप बात करें तो डॉटर कोपार्सनर जरूर थी इस चेन में, लेकिन जो डॉटर के बच्चे हैं, सन डॉटर, उनको कोपार्सनरी राइट्स नहीं दिए जाते। तो इस केस में अगर आप डॉटर के आगे चेन बढ़ाते हैं तो डॉटर के आगे चेन नहीं बढ़ती कभी भी। इस केस में आप सबको रेड मार्क कर सकते हैं। अब इसके पीछे लॉजिक क्या है, पुरानी चीज़ें हैं, सही हैं गलत हैं, that is a different discussion all together, लेकिन ऐसे ही होता है हिंदू लॉ में, ऐसे ही चलता है। यानी कि चेन जब भी आगे बढ़ेगी, जितने भी बच्चे होंगे, फादर की एसेट्स थी, फादर की एसेट्स में सन को भी राइट मिलेगा, डॉटर को भी राइट मिलेगा, इक्वल राइट मिलेगा। लेकिन चेन जब आगे बढ़ने लग जाएगी बच्चों में, तो सन के जो बच्चे होंगे उनको तो राइट मिलेगा, डॉटर के जो बच्चे होंगे उनको राइट नहीं मिलेगा। This is the first thing that you have to learn कि ऐसे इस चीज में आगे चलता है कंसेप्ट। तो इसी चेन को आप धीरे धीरे करके आगे बढ़ा सकते हैं। इसको मैं और फाइनली कंप्लीट कर देता हूँ। डॉटर के यहाँ पे बच्चे हुए, अगेन डॉटर के जो भी बच्चे हैं उनको राइट्स नहीं मिलेंगे। वेर एज आप यहाँ पे क्या देख रहे थे, सेम जनरेशन, जो सन के बच्चे हैं उनको राइट्स मिल गए थे। इस चार्ट को एक बार हल्का सा और एनालाइज करिए पॉज करके, आपको और चीज़ें क्लियर होंगी। अब मैं पढ़ा देता हूँ फाइनली आपको सब कुछ। इस HUF के अंदर तीन टाइप के लोग होने वाले हैं, कर्ता, coparcener and other than coparceners. कर्ता क्या होता है? He is eldest member of the family, यानी कि हमें नहीं फर्क पड़ता कि आप कितने क्वालिफाइड हैं कितने नहीं हैं। अगर आप बाय एज सबसे बड़े हैं तो आपको बोला जाएगा कर्ता, और कर्ता मेल भी हो सकता है फीमेल भी हो सकती है। और अगर आपको कर्ता बोल लिया गया तो उससे होने क्या वाला है, कर्ता manages the assets and business of HUF। जो भी HUF के पास जितनी भी एसेट्स हैं और जो भी इनका बिजनेस है वो सब मैनेज करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी किसके पास आती है? सिर्फ और सिर्फ कर्ता के पास, सिंगल इंडिविजुअल। ये बोलेगा चीज़ें ऐसे होंगी तो ऐसे ही होंगी, और ये बोलेगा वैसे होंगी तो वैसे होंगी। बाकी जितने भी को पार्टनर्स हैं, अदर मेंबर्स हैं, वो अगर कुछ और करवाना चाहते हैं नहीं करवा सकते। कर्ता बनो फिर करवाओ। और क्योंकि कर्ता को इतनी वाइड पावर्स दी जा रही है एसेट्स और बिजनेस मैनेज करने की, इस इंसान की लाइबिलिटी जो है वो अनलिमिटेड होती है। मतलब कल को मान लेते हैं ये जो सारी एसेट्स हैं ये हैं पाँच करोड़ की, और इस इंसान ने गलत तरीके से बिजनेस मैनेज करा जिसकी वजह से लाइबिलिटी आ गई दस करोड़ की, तो ये जो डेफिसिट है पाँच करोड़ का, HUF तो पे नहीं कर पाएगी क्योंकि HUF के पास एसेट्स नहीं है, तो फिर कहाँ से रिकवर करें? कर्ता की पर्सनल एसेट्स जो कर्ता के अपने नाम पे होंगी उसको अटैच करना शुरू करेंगे और वहां से लाइबिलिटीज पे ऑफ करेंगे। क्यों? HUF की लाइबिलिटी अनलिमिटेड होती है लेकिन सिर्फ कर्ता तक रिस्ट्रिक्टेड होती है। जो बाकी को पार्टनर्स और बाकी अदर देन को पार्टनर मेंबर्स होते हैं उनको नहीं देना पड़ेगा, यानी कि ये जो डेफिसिट आया है उसमें इनकी पर्सनल एसेट्स अटैच नहीं होने वाली। क्यों? ये जब अटैच करने की आप बारी करोगे तो ये क्या कहने वाले हैं ये लोग, ये कहेंगे भाई साहब तुमने ना एसेट चलाने का मुझे हक दिया, ना बिजनेस चलाने का मुझे हक दिया, और एसेट और बिजनेस गलत तरीके से चलाने से जो लॉसेज आ रहे हैं उसमें हमसे शेयर मांग रहे हो। ऐसे कैसे? HUF में जितने पैसे हैं वो रिकवर कर लो, उसके ऊपर एक रुपये हम नहीं देने वाले। तो this is how it flows. कर्ता के राइट्स क्या होते हैं? एसेट बिजनेसेस को मैनेज करना, और उनकी लाइबिलिटी इसी वजह से अनलिमिटेड हो जाती है। को पार्टनर मैंने आपको पढ़ा दिया था, इनको एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी में जो शेयर होता है वो बाय बर्थ उसका राइट मिल जाता है। 2005 के बाद से डॉटर्स भी को पार्टनर बन जाती हैं फादर के HUF में। And coparceners can demand partition of HUF. दो फायदे, पहला शेयर इन एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टीज को अंडरलाइन कर लीजिए, दूसरा फायदा डिमांडिंग पार्टीशन इन HUF। और इनकी जो लाइबिलिटी है ये लिमिटेड होती है। क्यों? आपको एसेट बिजनेस चलाने का ऑप्शन हमने नहीं दिया, तो लाइबिलिटी भी जो आएगी consequently it is limited to the assets which are there with the HUF। वो वाइप ऑफ कर लेंगे पूरी की पूरी, लेकिन उससे ऊपर आपसे एक भी रुपए नहीं मांगेंगे। एग्जाम्पल क्या है? Members of family who are related by blood, जो कि मैंने आपको दिखा दिया कैसे रिलेटेड बाय ब्लड है, पैदा हुए हैं उस फैमिली में। यानी कि आपको तभी बोला जाएगा रिलेटेड बाय ब्लड जब आपके पेरेंट्स में कोई एटलीस्ट एक इंसान क्या हो, कोपार्सनर। लेकिन इस केस में आपके पेरेंट्स में एक इंसान कोपार्सनर है, फिर भी आपको कोपार्सनर नहीं बोला जा रहा, क्योंकि आपके पेरेंट में कौन कोपार्सनर था? आपकी मदर, इसीलिए आपको कोपार्सनर नहीं बोला जा रहा है। तो आप अगर एक थंब रूल बनाना चाहें तो आप इनफैक्ट इस थंब रूल को लिख सकते हैं, कोपार्सनर, देखिए, every person whose father was a coparcener. बस सिंपल सा रूल है। इस रूल को आप फॉलो कर लीजिए, आपको पता चलेगा पूरी चेन में कौन कौन इंसान को पार्टनर है और कौन कौन इंसान अदर देन को पार्टनर है। जो को पार्टनर बन गया उसको क्या क्या राइट्स मिल जाएंगे, उसको सीधा ये राइट्स मिल जाएंगे कि आप पार्टीशन भी डिमांड कर सकते हैं HUF की एसेट्स का, शेयर भी डिमांड कर सकते हैं जब पार्टीशन होगा कि मेरा हिस्सा दो। जो अदर देन को पार्टनर्स होंगे जिनके फादर को पार्टनर नहीं थे उनको ये राइट नहीं मिलने वाला। लेकिन अब बात करते हैं उनको ये राइट नहीं मिलने वाला, तो फिर आप इन लोगों को जिनको रेड से मार्क करा है इनको मेंबर ऑफ HUF बोल ही क्यों रहे हो? ना तो पार्टीशन करने दे रहे, ना एसेट्स में हिस्सा दे रहे, तो मत ही बोलो ना इनको मेंबर ऑफ HUF। बताता हूं क्यों बोलते हैं इनको मेंबर ऑफ HUF। देखिए, any member of HUF other than कर्ता और को पार्टनर्स, मतलब कर्ता भी एक टाइप का को पार्टनर ही होता है क्योंकि वो भी ये सारी चीजें डिमांड कर सकता है। तो अदर देन कर्ता और को पार्टनर जितने भी मेंबर्स हैं, यानी कि जो रेड से मार्क्ड हैं।
They do not have coparcenary rights, यानी कि ना तो वो शेयर मांग सकते हैं एंसेस्ट्रल HUF प्रॉपर्टी के अंदर, ना ही वो पार्टीशन डिमांड कर सकते हैं। तो फिर वो कर क्या सकते हैं? वो ये कर सकते हैं, they are only entitled to maintenance expenses like food, cloth etcetera from the HUF। यानी कि HUF की जो एसेट्स हैं उसमें से आप क्या बोल सकते हैं कि भाई साहब मैं भी HUF का एक हिस्सा हूं, बेशक शादी करके इस घर में आया हूं, या फिर मैं भी एक HUF का हिस्सा हूं, बेशक मेरे पापा इस पर्टिकुलर, अ, HUF के अंदर कोपार्सनर नहीं थे, तो मुझे क्या हक होना चाहिए इस पर्टिकुलर, अ, HUF की जो एसेट्स हैं उसमें से एटलीस्ट मेरे मेंटेनेंस के जो एक्सपेंसेस हैं, जैसे कि मेरे, अ, खाने का खर्चा पानी जो है, मेरे कपड़े के जो पैसे हैं वगैरह वगैरह, ये छोटे मोटे खर्चे, ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं, ऐसे जितने भी मेंटेनेंस एक्सपेंसेस होते हैं ये सब एटलीस्ट मैं HUF की एसेट्स में से ले पाऊँ, इतना मेरा हक, हक होना चाहिए, नहीं तो HUF का पार्ट बोलने का मुझे कोई फ़ायदा नहीं है। तो उन्होंने कहा इतना हक आपको है, आप मेंटेनेंस एक्सपेंसेस ले सकते हैं, लेकिन कल को जब एसेट्स बचेंगी शेयर मत डिमांड करने लग जाना, एक रुपये नहीं मिलने वाले। हाँ, आगे बढ़ते हैं। तो मेंटेनेंस, मेंटेनेंस एक्सपेंसेस मैंने आपको बता दिए, ये मिल जाते हैं HUF के अंदर। एग्जाम्पल देखिए, एग्जाम्पल किसका, एनी मेंबर अदर देन कर्ता और coparceners, daughter in law, son in law या फिर डॉटर्स चिल्ड्रन, तीनों हमने इस एग्जाम्पल में कवर कर लिए। डॉटर इन लॉ कहाँ पे कवर हो गई, ये देखिए, ये जो वाइफ थी बच्चों की, ये क्या है मिस्टर ए और मिसेस बी की डॉटर इन लॉ। तो ये जो डॉटर इन लॉ है, क्या इनको कोपार्सनर बोला जाता है? नहीं। ऐसे ही सन इन लॉ, ये इंसान, इन दोनों की डॉटर और उनका जो हस्बैंड था, ये हस्बैंड इनके लिए सन इन लॉ है, सन इन लॉ को कोपार्सनरी राइट्स नहीं मिले। ऐसे ही तीसरा एग्जाम्पल मैंने क्या लिख रखा है, डॉटर्स चिल्ड्रन, यानी कि मेरी जो इनकी मतलब <laughs> इनकी जो डॉटर है, डॉटर के जो बच्चे हैं उनको भी कोपार्सनरी राइट्स नहीं दिए जाते। और इनको वैसे एक और लॉजिक अगर आप समझना चाहें कि भाई आपने सन का तो बोल दिया कि सन के बच्चों को कोपार्सनरी राइट्स दिए जा रहे हैं, डॉटर के बच्चों को कोपार्सनरी राइट्स नहीं दे रहे आप, ऐसा क्यों भाई, ये तो गलत तरीका है। ये गलत सही आप एक तरफ डिस्कशन कर सकते हैं, लेकिन उसके पीछे अगर हम छोटा सा लॉजिक समझना चाहें कि ये जो बच्चे हैं इनको कोपार्सनरी राइट्स कहाँ से मिल जाएंगे, इस पर्टिकुलर HUF में जो इस चेन में चल रहा है, और ये जो सन डॉटर है इनको कहाँ से HUF के राइट्स मिल जाएंगे, जो इस इंसान का ये जो हस्बैंड है इनका खुद का भी तो कोई HUF हो सकता है, उस HUF में इन सन डॉटर को अपने आप राइट्स मिल जाएंगे, कोपार्सनरी राइट्स वहां पे उन एसेट्स में। तो इनको ये दो जगह पे कोपार्सनरी राइट्स नहीं देना चाहते थे, इसीलिए इस चेन में इस HUF की एसेट्स में से कोपार्सनरी राइट्स हटाए इन लोगों के, और क्या बोल दिया, अब आप जिस घर में जा रहे हैं, यानी कि डॉटर जिस घर में गई है शादी करने के बाद, उस घर में अगर कुछ ऐसा HUF का सिस्टम चल रहा है आपके बच्चों को वहां पे मिलेगा ना, क्योंकि वहां पे उस HUF में ये हस्बैंड कोपार्सनर होंगे और आपके फादर कोपार्सनर बन जाएंगे, इसीलिए आप ही कोपार्सनर बन जाएंगे। तो आपको देखना पड़ेगा कि रिस्पेक्टिवली किस HUF की बात हो रही है और उस HUF में आप कोपार्सनर हैं या नहीं है, एंड डिपेंडिंग ऑन that उस HUF की जो एसेट्स होंगी उस पर आपके राइट्स आपको पता चलेंगे।
हाँ, नोट देखिए, new birth and marriages can increase the number of members coparcener और अदर्स ऑफ एन HUF। यानी कि जैसे ही किसी इंसान की शादी हुई, मेंबर ऑफ HUF बढ़ गया, जैसे ही किसी इंसान के बच्चे हुए, मेंबर्स ऑफ HUF बढ़ गए, और जैसे जैसे मेंबर्स बढ़ते जाएंगे, मैंने आपको क्या बताया, शेयर्स लोगों के डाइल्यूट होते जाएंगे, क्योंकि हर मेंबर को, हर को पार्टनर को इक्वल राइट मिलता है एसेट्स के अंदर ऑफ द HUF। नेक्स्ट देखिए, there are two schools of Hindu law with regard to succession in an HUF। यानी कि अगर आप किसी भी HUF की बात करें तो अभी तो मैंने आपको एक सिंपल सा रूल बता दिया कि HUF कैसे चलता है। जैसे जैसे पैदा होते जा रहे हो, अगर आपके पापा को पार्टनर थे इस HUF में तो आप भी को पार्टनर बन जाओगे जो लोग इस फैमिली में पैदा हुए हो। लेकिन क्या हमेशा पूरे इंडिया में ऐसे ही होता है? नहीं, दो स्टेट्स अलग तरीका चलाती हैं, अपना खुद का तरीका। वेस्ट बंगाल और असम, उन्होंने बोला हम ऐसे नहीं चलाएंगे, हम थोड़ा डिफरेंट तरीका अडॉप्ट करेंगे। उसको समझने की कोशिश करिए। ये सारी चीज़ें जो मैं आपको पढ़ा रहा हूँ ये सारी आपके सिलेबस में दे रखी हैं, लेकिन आप इस चीज़ को लिख लीजिए। This is a category C topic, बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, पेपर में बहुत ज़्यादा टेस्ट नहीं करा जाता, लेकिन क्योंकि दे रखा है तो मुझे लगता है कि आपको ये पढ़ाना ज़रूर बनता है। मतलब ऐसा नहीं है कि इस टॉपिक को मैं इग्नोर कर दूं। और एक और रीज़न है पढ़ाने का कि आपको HUF कंसेप्ट भी समझ आए कि होता क्या है। कैटेगरी सी, कैटेगरी सी मतलब इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। और कैटेगरी ए और कैटेगरी बी टॉपिक्स आपको खुद पता चल जाएंगे कैसे, आपको क्वेश्चंस में बहुत ज़्यादा दिखने लग जाएगा कि हम जो क्वेश्चंस प्रैक्टिस कर रहे हैं बार बार इस कंसेप्ट पे क्वेश्चन आ रहा है, तो of course it is category A topic. हाँ, मैं आपको बता रहा था दो थॉट प्रोसेसेस चलते हैं जिनके बेसिस पे सक्सेशन, जिसके बेसिस पे मेंबरशिप मिलती है किसी भी Hindu Undivided Family की। तो दो थॉट प्रोसेसेस कैसे चलते हैं? वेस्ट बंगाल और असम में एक थॉट प्रोसेस के बेसिस पे Hindu Undivided Families आगे बढ़ती हैं और बाकी सारा जो इंडिया है उसमें दूसरे थॉट प्रोसेस के हिसाब से बढ़ती है। अभी जो हमने थॉट प्रोसेस की बात करी थी वो पूरे इंडिया में अप्लाई होता है other than West Bengal Assam. West Bengal Assam वाला बाद में पढ़ेंगे, पहले इसको पढ़ते हैं। इसको बोलते हैं Mitakshara school of Hindu law. ये कोई स्कूल नहीं है, स्कूल मतलब स्कूल ऑफ थॉट है, ये एक थॉट प्रोसेस है जिसके बेसिस पे हिंदू लॉ बनाया गया है। तो ये जो थॉट प्रोसेस है ये क्या बोलता है? One acquires the right to family property by his birth and not by succession, irrespective of the fact that his elders are alive. आपके एल्डर्स जिंदा होंगे भी तो भी आपको क्या मिल जाएगा? एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी में शेयर मिल जाएगा, इररिस्पेक्टिव ऑफ द फैक्ट कि आपके एल्डर्स अभी जिंदा हैं। इन दिस पर्टिकुलर एग्जाम्पल मान लेते हैं सिर्फ मिस्टर ए और मिसेस बी, इनकी डेथ हुई थी, ये सारे लोग जो आपको चेन में दिख रहे हैं आज के टाइम पे सारे जिंदा हैं। हमें नहीं फर्क पड़ता कि आपके पेरेंट्स यानी कि आपके फादर अभी जिंदा है, आपके फादर की जो वाइफ है यानी कि आपकी मदर वो जिंदा है। आप जैसे ही फैमिली में पैदा हो गए ना, पैदा होते ही आपको इन सारी एसेट्स में शेयर मांगने का, पार्टीशन डिमांड करने का राइट मिल जाता है, हक मिल जाता है। तो आपके एल्डर्स अभी जिंदा हैं, आपको हक मिल गया। आपके एल्डर्स अभी जिंदा हैं, आपको हक मिल गया। तो ये कौन सा स्कूल ऑफ लॉ बोलता है, स्कूल कौन सा थॉट प्रोसेस बोलता है? Mitakshara school of Hindu law.
कि आपके एल्डर जिंदा हैं, फिर भी इररिस्पेक्टिव ऑफ दैट आपको by birth right to family property मिल जाएगा। Thus every children born in the family acquires right और शेयर इन फैमिली प्रॉपर्टी। लेकिन अगर आप दूसरे स्कूल ऑफ हिंदू लॉ की बात करें जो कि वेस्ट बंगाल और असम में चलता है, वो क्या बोलता है? Nobody acquires the right or share in property by birth as long as head of the family is alive. Thus, children will acquire right or share in property only after death of their father. उनके फादर की जब डेथ होगी तभी उनके बच्चों को, फादर के बच्चों को क्या मिलेगा? राइट और share in property. Hence father and his brothers would be coparceners of HUF. समझने की कोशिश करिए। इस एग्जाम्पल में मान लेते हैं चेन इतनी आगे तो बढ़ ही गई थी, मिस्टर ए मिसेस बी, यानी कि इन लोगों के जो फादर थे वो तो मर गए, इनके जो पेरेंट्स थे, तो इनको ऑटोमेटिकली क्या मिल गया? कोपार्सनरी राइट्स। अब क्या हुआ, इनके बच्चे हुए, ये पूरी चेन बन गई। मैंने आपको क्या बताया, पहला केस सोच के चलिए सारे के सारे जिंदा हैं, क्योंकि सारे के सारे जिंदा हैं, जो इस चेन के नीचे मैंने एक ग्रीन ग्रीन डॉट्स लगाए हैं ये सारे अभी रेड रहेंगे, यानी कि ये सारे डॉट्स। और ये रेड क्यों है? क्योंकि अभी भाई साहब आपके एल्डर, आपके फादर जिंदा हैं। जब तक वो जिंदा हैं आपको कुछ भी शेयर नहीं मिलने वाला इस HUF की एसेट में, आप पार्टीशन डिमांड नहीं कर सकते, आपका कोई राइट नहीं है एसेट में। जैसे ही आपके फादर मर जाते हैं आपको राइट्स मिल जाएंगे, जैसे ही आपके फादर मिल जा, मर जाते हैं आपको राइट्स मिल जाते हैं। अब लेट अस से इस एग्जाम्पल में मैं लिख देता हूँ, ये इंसान मर गया, जस्ट बिकॉज ये इंसान मर गया तो इनको तो राइट्स मिल गए अपने फादर के शेयर के अंदर, लेकिन इनको राइट्स नहीं मिलने वाले। क्योंकि क्यों? तुम्हारे फादर भाई जिंदा हैं, अपने रिस्पेक्टिव फादर देखो, दूसरे के फादर देख के, यानी कि अपने चाचा ताऊ को देख के मत बोल देना कि वो मर गया अब मुझे राइट्स मिल जाने चाहिए, नहीं, अपने फादर देखो और जो तुम्हारे फादर का शेयर होगा वो तुम्हें ऐसे मिल जाएगा। This is what the Dayabhaga school of Hindu law says. चलिए इसको भी पढ़ लिया, अब देखते हैं और कुछ रह गया क्या ऊपर, नहीं तो आगे बढ़ते हैं। अच्छी डिस्कशन हो गई, लेकिन आई गेस इसके बाद आपको HUF अच्छे से क्लियर हो जाएगा। हाँ जी, चलिए यहाँ तक तो डिस्कशन हो गई। फाइनली बात कर लेते हैं कुछ और छोटी मोटी चीज़ों की, देन HUF कंसेप्ट हमारा कंप्लीट हो जाएगा। An HUF owns assets on which it earns incomes. HUF की खुद की एसेट्स होती हैं जिस पे वो इनकम कमाता है, और HUF का अपना सेपरेट बैंक अकाउंट होता है, यानी कि अगर वो कोई इनकम कमा रहा है, लेट से इस, ये जो मैंने बताया था चांदनी चौक में दुकान है, गारमेंट्स बेच के पैसे कमाते हैं, तो जितने भी पैसे आते हैं HUF के अपने बैंक अकाउंट में डाले जाएंगे, इनमें से किसी मेंबर के पर्सनल बैंक अकाउंट में नहीं डाले जाएंगे। क्यों? सारे मेंबर्स को आपत्ति हो सकती है कि एक इंसान के बैंक अकाउंट में क्यों डाल रहे हो, वो इधर उधर अनाप शनाप खर्चे कर देगा हमसे पूछे बिना। तो HUF का अपना बैंक अकाउंट बना, बनाया जाता है in the name of HUF, और उसी में पैसे डाले जाते हैं। The assets can be acquired by HUF in the following ways, यानी कि इन तरीकों से HUF एसेट एक्वायर कर सकता है। पहला तो मैंने आपको क्या बताया था, मिस्टर ए मिसेस बी, उनकी डेथ हो गई, तो डेथ होने के बाद जो भी उनकी प्रॉपर्टी थी वो HUF के नाम पे ट्रांसफर कर दी गई उसके लीगल हेयर्स के थ्रू, यानी कि उनके बच्चों ने ट्रांसफर कर दी।
तो उन्होंने, उनके बच्चों ने क्या करा, अपने इंडिविजुअल नेम पे ट्रांसफर करने की जगह इस HUF के नाम पे ट्रांसफर कर दी, ताकि ऑटोमेटिकली ये सक्सेशन चलता रहे। वो एसेट किसके नाम पे रहेगी, सिर्फ HUF के नाम पे रहेगी। और ऑटोमेटिकली जो सक्सेशन का तरीका है कि बच्चों के बच्चों और सन के बच्चों, उनको को पार्टनर बनाया जाएगा, बाकियों को अदर देन को पार्टनर बनाया जाएगा, को पार्टनर के क्या राइट होंगे, अदर मेंबर्स के क्या राइट होंगे, ये जो प्रोसेस है ये उनको सही लगता था। उनको लगता था हमें ऐसे ही चलानी है इन एसेट्स को, तो उन्होंने HUF बना दिया, HUF के नाम पे एसेट्स ट्रांसफर कर दी। किसके बाद? अपने पेरेंट्स के मरने के बाद, और उनकी प्रॉपर्टी ट्रांसफर कर दी। पहला ये तरीका है। दूसरा क्या तरीका है, सिर्फ ऐसे मरने के बाद ही एसेट्स आती हैं, यानी कि ये जो चांदनी चौक की दुकान आ गई, अब ये चांदनी चौक की दुकान आने के बाद क्या इस HUF की एसेट कभी बढ़ने नहीं वाली? बिल्कुल बढ़ सकती है। मान लो दुकान बहुत अच्छा कमा रही है, इन्होंने सोचा एक और दुकान खरीदते हैं, तो HUF ने खुद से एक दुकान खरीद ली। क्या करा इसने, इसके पास बहुत पैसे आ गए थे, इसने एक और दुकान खरीद ली। तो ये दुकान किसके नाम पे आएगी? अगेन HUF के नाम पे। और ये जो HUF के नाम पे एक और दुकान आ गई, उसमें भी किसका शेयर होगा, ओनरशिप शेयर, ये सारे कोपार्सनर्स का। तो HUF के पास दो तरीके अभी तक हमने देख लिए। एक तो एंसेस्टर्स जो मरे थे उनकी एसेट आपने डायरेक्टली HUF के नाम पर ट्रांसफर कर दी। दूसरा, आपने खुद से HUF बना लिया, लेटेस्ट से कोई मरा नहीं, आपने HUF बना लिया और उसको डायरेक्टली एसेट्स ट्रांसफर कर दी। मिस्टर ए मिसेस बी अभी जिंदा है, उनके बच्चे नहीं हुए, उन्होंने खुद से HUF बनाया और HUF बना के वॉलंटरीली अपनी चांदनी चौक की प्रॉपर्टी उस नाम पे ट्रांसफर कर दी, ताकि बच्चों के बीच में डिस्प्यूट ना हो कि किसके नाम पे आएगी किसके नाम पे नहीं आएगी। ये भी एक तरीका हो सकता है। तीसरा एक और तरीका हो सकता है गिफ्ट। मेंबर्स जो थे इस HUF के, चाहे को पार्टनर हो चाहे अदर देन को पार्टनर हो, उसने मेंबर ने क्या कहा, मेरे को बहुत अच्छा लगा ये HUF वाला सिस्टम, मैं, मेरे पास बहुत पैसे हैं इंडिविजुअली, मैं इस HUF को यानी कि सारे फैमिली मेंबर्स को कलेक्टिवली कुछ पैसे देना चाहता हूँ, कुछ एसेट देना चाहता हूँ। तो कलेक्टिवली कैसे दूँ? मैं अपनी एसेट फ्री में या फिर थोड़े बहुत पैसे चार्ज करके या पूरे पैसे चार्ज करके किसी भी तरीके से या तो गिफ्ट करूंगा या सेल करूंगा। किसको? इस HUF को। तो वैसे भी HUF एक्वायर कर सकता है प्रॉपर्टी। अगेन जैसे ही एक्वायर कर ली प्रॉपर्टी, एक्वायर करते ही सारे कोपार्सनर्स के पास इक्वल राइट आ जाएंगे with respect to that property. तो ये दूसरा तरीका मैंने लिख दिया कि मेंबर्स जो थे HUF के वो गिफ्ट कर देते हैं यानी कि विदाउट कंसिडरेशन, या सेल कर देते हैं विद कंसिडरेशन। तीसरा एंड फाइनल तरीका, HUF gets asset from any person other than its members by paying for it or as gift. यानी कि HUF को किसी और तीसरे इंसान से जो इसका मेंबर है ही नहीं, वहां से वो एक्वायर कर लेती है, जैसे शॉप किसी और इंसान से खरीद ली पैसे देके, या फिर किसी और इंसान ने गिफ्ट कर दी HUF को asset. Now this is a little odd, this is not going to happen, happen in a practical scenario, लेकिन ये भी हो सकता है। तो ये मैंने आपको मोड्स बताए जिसके थ्रू HUF एसेट एक्वायर कर सकता है। आगे बढ़ते हैं। Since it is a separate person in the Income Tax Act, a separate PAN is required, uh, is required to be obtained for an HUF, and consequently income of HUF is taxed in the hands of HUF only when HUF files its own return. अब ये चीज़ शायद आपको आगे वाली क्लासेस में जाके ज़्यादा बेटर समझ आएगी, क्योंकि ये आगे के चैप्टर से इंटरलिंक कर रहा हूँ मैं।
पैन एक यूनिक आईडी होता है जिसके बेसिस पे सारे असेसीज को इनकम टैक्स डिपार्टमेंट आइडेंटिफाई करता है। डिपेंडिंग ऑन आप कौन से असेसी हैं, उन आठ असेसीज में आपको पैन लेते हुए बताना होता है कि मैं किसके लिए पैन ले रहा हूँ, HUF की कैपेसिटी में, कंपनी की कैपेसिटी में, इंडिविजुअल की कैपेसिटी में, और जो भी पैन लिया गया है जिस फॉर्म ऑफ ऑर्गेनाइजेशन के लिए, उसकी जितनी इनकम होती है वो उस पैन के अगेंस्ट ऑफर करी जाती है। यानी कि जब आप सरकार के पास जाएंगे, ये लो दो लाख रुपए टैक्स, तो वो पूछेगी बस इतनी सी चीज़, ये बता दो किस पैन के अगेंस्ट दे रहे हो। आप पैन नंबर कोट करेंगे, उसको पता चल जाएगा अच्छा ये इस HUF का टैक्स आया है हमारे पास। आप कल को रिटर्न भरने जाएंगे कि ये लो मेरा ब्यौरा, मैंने इस पूरे साल में ये इनकम्स कमाई है, आप स्टेटमेंट डाल रहे होंगे, वो कहेंगे कौन से पैन के अगेंस्ट दे रहे हो ये बता दो। आपने पैन कोट करा, उन्हें पता चल जाएगा अच्छा ये इस कंपनी की इनकम टैक्स रिटर्न आई है। तो this is how PAN is used. आगे और अच्छे से इंटरलिंक करेंगे। Next point is equal rights of each member. Consent of all members for partition are some of the disadvantages for of forming an HUF. यानी कि मैंने आपको क्या बताया, इस केस में हर मेंबर जो है, हर मेंबर को एग्जैक्टली इक्वल राइट मिलेगा किस में, इन एसेट्स में। काफ़ी फैमिलीज इस चीज़ को डाइजेस्ट नहीं कर सकती क्योंकि उनके अंदर ये बात आने लग जाएगी उनके दिमाग में कि भाई ये जो शॉप है, ये जो चांदनी चौक की शॉप है, उसमें तो हम ही बैठते हैं, हमारे बच्चे ही बैठते हैं, तो इसके यानी कि चाचा के बच्चे और चाचा को इनको इक्वल शेयर क्यों दिया जाए इस प्रॉपर्टी में और इस प्रॉपर्टी से आने वाली इनकम में, हमें तो ये सूट नहीं करता। इसकी वजह से प्रैक्टिकली आज के टाइम पे HUF आप बहुत ज़्यादा बनती नहीं देखेंगे क्योंकि ऐसे इशूज़ आते हैं। लोग कहते हैं कि भाई एफर्ट्स के हिसाब से हमें शेयर डिवाइड करना है, इक्वल शेयर वाला कंसेप्ट क्या है ये, जस्ट बिकॉज हम फैमिली हम इक्वल शेयर करें, ना जी ना। ऐसे ही एक और दिक्कत क्या आती है, consent of all members for partition. आप जब भी बोलेंगे, अगर आपके पास हक है बीइंग अ को पार्टनर कि आप पार्टीशन डिमांड कर पाएँ, आप बोलें एसेट्स बेचो और एसेट्स बेचने के बाद डिवाइड करो हम सब में, आपके अकेले बोलने से एसेट नहीं बेच दी जाएगी, आपको सारे लोगों की, सारे को पार्टनर्स की हामी लेनी पड़ेगी, उनकी एग्रीमेंट, उनका, अ, उनसे येस बुलवाना पड़ेगा इस चीज़ पे कि हाँ बेच दी जाए, पार्टीशन कर लिया जाए, नहीं तो आप नहीं करवा पाएंगे। तो इसकी वजह से भी बहुत मुश्किल हो सकता है कि इस एसेट को बेचा जाए जब तक सारे लोग एग्री नहीं कर जाते कि भाई चांदनी चौक की दुकान को बेचो, आप बेच ही नहीं पाएंगे। तो मान लो इस इंसान को एकदम से ज़रूरत पड़ती है मोटे पैसे की, ज़्यादा पैसा चाहिए, कैसे लोगे? सारी एसेट्स तुम्हारी यहाँ पे चल रही हैं, एसेट्स बेची जा नहीं सकती जब तक सब ना मान जाए, और सबको मनाना आसान नहीं है। तो बिकॉज ऑफ दीज रीजंस ये डिसएडवांटेजेस हैं HUF फॉर्म करने की, और इसकी वजह से आज के टाइम पे बहुत ज़्यादा HUF नहीं बनती, लेकिन फिर भी एग्जिस्ट ज़रूर करती हैं। Finally we will discuss taxability of income of HUF in the coming chapters, यानी कि आने वाले चैप्टर्स में हम HUF की टैक्सेबिलिटी को डिटेल में डिस्कस करेंगे, वो चीज़ आगे चलेगी।